हेलो there students, कैसे हैं आप सब लोग। मैं मोइन पठान एक बार फिर से आप सब लोगों के सामने, और आज आज हम लोग करने जा रहे हैं हमारा आज का स्टैटिक जीके का दूसरा पार्ट। और जैसे कि आप लोगों को दिख रहा है क्या, स्टैटिक जीके का पोस्टमार्टम। तो रोज मैं आप लोगों को स्टैटिक जीके का पोस्टमार्टम करके दिखाऊंगा, एक एक चीज खोल खोल के खोल खोल के पढ़ाऊंगा, ताकि एग्जाम के टाइम पीरियड में आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप सबका स्वागत करता हूं मैं CUET Adda247 पर, जो कि आप लोगों के लिए लेकर आता है बहुत सारी न्यूज़, बहुत सारे करंट अफेयर्स, बहुत सारा जीके, बहुत सारी एजुकेशनल रिलेटेड वीडियोस, बहुत सारे नोटिफिकेशंस, और आपकी हेल्प करता है आपकी मनचाही यूनिवर्सिटी पाने के लिए। तो आइए जल्दी से बिना टाइम वेस्ट करें आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। और जैसे कि हमें टॉपिक दिख रहा है हमारा क्या, principal organs of the United Nations. तो यूनाइटेड नेशंस के छः छः अलग अलग प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं, जिसमें से तीन हम लोग आज पढ़ेंगे और तीन पढ़ेंगे हम लोग कल, ताकि भसड़ भी ना हो दिमाग में और इजीली इजीली समझ भी आता रहे। उसके बाद फिर नया टॉपिक उठाएंगे, ठीक है। आगे बढ़े, कोई दिक्कत किसी को यहाँ तक? चलिए तो देखते हैं हमारे पास सबसे पहली चीज क्या है। तो सबसे पहली चीज हमारे पास ये है कि CUET Adda247 का हेल्पलाइन नंबर, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट फटाफट से, जिसको भी कोई भी समस्या हो तो इस पर कॉल कर लेना, तो ताकि आपको क्या आपकी CUET से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व हो सके। जल्दी से बढ़ते आगे और देखते हैं कि हमारे पास क्या है आज पहली स्लाइड में। तो पहली स्लाइड हमें बता रही बता रही है किस बारे में, the principal organs of the United Nations के बारे में। यूनाइटेड नेशंस के प्रिंसिपल ऑर्गन्स के बारे में बता रही है, मतलब यूनाइटेड नेशंस के अंदर कितने पार्ट्स है, कितने पार्ट्स है यूनाइटेड नेशंस के। तो टोटल सिक्स पार्ट्स है यूनाइटेड नेशंस के। कौन से कौन से जल्दी जल्दी से देख लेते हैं और देखते हैं कि क्या ये आसान है। पोस्टमार्टम करते हैं आज, है ना, खोल ही देते हैं आज, ठीक है, देखते क्या है यूनाइटेड नेशंस में। तो ये बोल रहा है कि the principal organs of the United Nations, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशंस हम लोगों ने कल कर लिया था, हम लोगों ने देख लिया था कि यूनाइटेड नेशंस क्या था और कैसा था, ठीक है। तो उसी के आगे आज हम लोग करने वाले हैं। तो ये क्या बोल रहा है कि यूनाइटेड नेशंस, यूनाइटेड नेशंस के there are six principal organs of the United Nations. तो यूनाइटेड नेशंस के सिक्स प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं। कौन से कौन से? The United Nations General Assembly, सबसे पहले कौन सी है? यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली सबसे सबसे पहला है, इसको हम लोग अंगा बोलते हैं, अंगा, यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली, ठीक है। दूसरा है हमारे पास the United Nations Security Council. तो सिक्योरिटी काउंसिल का हम लोग कहते हैं UNSC, United Nations Security Council. तीसरा है the United Nations Economic and Social Council, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, इकोसॉक, इकोसॉक, इकोसॉक के नाम से जाना जाता है, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है। चौथा है हमारे पास क्या, the international court of justice, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं आई सी जे के नाम से, I C J, international court of justice. फिर है हमारे पास क्या, ट्रस्टीशिप काउंसिल और सेक्रेटेरिएट। तो ये छह, छह पिलर्स है या छह अलग-अलग पार्ट्स है किसके, यूनाइटेड नेशंस के। तो क्या-क्या काम होता है, कब कब बना था, है ना, किस चीज़ के लिए बनाया गया था, कौन से कौन से अलग-अलग पार्ट्स ऑफ डेवलपमेंट को ये लोग फोकस करते हैं, वो सारी की सारी चीज़ें देखेंगे हम लोग। किस में क्या बात चलती है सब कुछ देखेंगे, किस में कितने मेंबर है सब कुछ देखेंगे। उससे पहले ये क्या बोल रहा है, all these organs were established in 1945। अब कल हम लोगों ने किया था क्या, यूनाइटेड नेशंस जो है वो खुद 1945 में बना, और जब यूनाइटेड नेशंस 1945 में बना है तो यूनाइटेड नेशंस के सारे के सारे पार्ट्स भी कब बनेंगे, ऑफकोर्स 1945 में बनेंगे। तो अगर कभी भी क्वेश्चन आ जाए कि ट्रस्टीशिप काउंसिल कब फाउंड हुआ था, कब एस्टेब्लिश हुआ था, तो 1945 आंसर। सिक्योरिटी काउंसिल कब बना था, 1945 आंसर। जनरल असेंबली कब बनी थी, 1945। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस कब बना था, 1945। समझ में आ रहा नहीं आ रहा? अब क्लियर हो गया। इनमें से कुछ भी आ जाए सबका आंसर 1945 है। आगे बढ़े, पक्की बात है। अगर आ रहा है समझ में तो दिखाओ मुझे अपना अंगूठा, ताकि अपन बढ़े आगे और देखे क्या है। ये वाली फोटो दिख रही है आप लोगों को? ये वाली फोटो देखो कितने सारे लोग बैठे हुए हैं, ठीक है। 193 कंट्रीज के लोग हैं यहाँ पर। पता है क्या है ये? ये है यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली, दुनिया का सबसे बड़ा संसद है, है ना, यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली। तो इसके बारे में देखेंगे अपन, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में बहुत सारे लोग बैठे हुए और ये उसी की फोटो है। और भी फोटोज दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। ये देखो जरा, ये दिख रहा है क्या? ये है यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल। अब देखो यहाँ पर देखकर आप लोगों को पता लग रहा होगा कि कम लोग हैं इसमें, है ना, कम लोग बैठे हुए हैं। तो क्यों कम है वो भी बताऊंगा मैं आप लोगों को। आगे देखते हैं, ये देखो दिख रहा है क्या, दिख रहा है क्या? ये पता है क्या है? ये है international court of justice, United Nations का इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है ये, ठीक है। कहाँ कहाँ पर है सब कुछ बताऊंगा, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, बहुत ईजी है, इससे ईजी टॉपिक नहीं है पूरी जीके में, ठीक है। देखो अब देखो, देखिए क्या बता रहा है, the United Nations General Assembly के बारे में बात करते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो देखो क्या बोल रहा है, यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली, जिसको हम, मैंने क्या बताया था आप लोगों को, क्या बोला जाता है, अंगा, United Nations General Assembly. It is the main debating, policy making and representative organ of the United Nations, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है, सबसे मेन डिबेट करने के लिए सबसे मेन यही जगह है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, पॉलिसी मेकिंग। तो सारी की सारी यूनाइटेड नेशंस की पॉलिसीज यहाँ पर बनती है, सारी की सारी यूनाइटेड नेशंस की पॉलिसीज यहाँ पर बनती है, यहाँ पर डिबेट होता है और यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव ऑर्गन है ऑफ द यूनाइटेड नेशंस, मतलब यूनाइटेड नेशंस के जितने भी मेंबर्स होंगे वो सारे के सारे यहाँ पर रिप्रेजेंट किए जाएंगे। मतलब दुनिया में जितनी भी कंट्रीज है उन सारी की सारी कंट्रीज के रिप्रेजेंटेटिव इस जनरल असेंबली में बैठे होंगे। कोई दिक्कत? आगे बढ़े, आगे देखो क्या बोल रहा है, all 193 members are represented in the United Nation General Assembly. अब 193 ही कंट्रीज है, है ना, तो ये जो 193 कंट्रीज है इन सबको रिप्रेजेंटेशन मिला हुआ है कहाँ पर? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में। मतलब हर कंट्री, दुनिया की हर country United Nation General Assembly का पार्ट है। इजी। आगे देखिए, United Nation General Assembly is the only body having universal representation. ये बोल रहा है कि हमारे पास सिक्स अलग अलग बॉडीज है यूनाइटेड नेशंस के अंडर में, है ना। अंगा हो गया, यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल हो गई, है ना, ट्रस्टीशिप काउंसिल होगी, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस हो गया, ऐसे छः है अपने पास। तो छः में से अकेला यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली अकेली ऐसी बॉडी है जिसमें जिसमें पूरे के पूरे दुनिया के सारी कंट्रीज को रिप्रेजेंटेशन मिलता है, बाकियों में नहीं मिलता। समझ में आया नहीं है? आगे आगे तो ये क्या बोल रहा है, it is the only body having universal representation, मतलब सबका सबको सबको रिप्रेजेंटेशन मिल रहा है इसमें। आगे, it meets every year in September. हर साल कहाँ मिलता है ये? हर साल सितंबर में मीटिंग होती है। समझ में आया नहीं है? तो इसका सेशन हर साल कब होता है? सितंबर में। हर साल सितंबर में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की मीटिंग होती है, जिसमें सारे के सारे लोग बैठते हैं, पूरा महीना डिस्कशन होती है बहुत सारी चीज़ों पर, और फिर पूरे साल क्या करना है वो डिसाइड कर लिया जाता है। आई क्या बोल रहा है, it is located in New York. तो कोई अगर क्वेश्चन आ जाए कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का हेडक्वार्टर कहाँ पर है या कहाँ पर है इसकी बिल्डिंग, तो ये न्यूयॉर्क में है। The president of the United Nation General Assembly is elected every year. हर साल हर साल नया प्रेसिडेंट बनता है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का, ठीक है। और इस साल कौन है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का प्रेसिडेंट, ये आप लोग मुझे बताओगे, है ना। चीजें समझ ली, फैक्ट याद करो अब, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, membership of states in United Nations by decision of UNGA but by the recommendation of the Security Council. अब देखो क्या बोल रहा है, मेंबरशिप, अगर मान लो कि एक नई कंट्री बन रही है, मान लो कि हुआ क्या है, आ, रशिया से, रशिया है, रशिया, मान लो रशिया में से एक छोटी सी कंट्री अलग होगी, मान लो चेचनिया अलग होगी, चेचनिया, ठीक है। तो अब चेचनिया जो है, जो किससे अलग हुई है, रशिया से अलग हुई है, तो एक नई कंट्री बनी। अब इसको भी यूनाइटेड नेशंस का पार्ट बनना है, मान लो, ठीक है, ऐसा हुआ नहीं है, एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो मान लो कि चेचनिया को क्या करना है, चेचनिया को पार्ट बनना है यूनाइटेड नेशंस का। तो क्या चेचनिया यूनाइटेड नेशंस का पार्ट बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है, लेकिन कैसे? पहले बात जाएगी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में। सिक्योरिटी काउंसिल वाले बोलेंगे किसको, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली वालों को कि भैया तुम्हारे पे डिसीजन छोड़ते हैं, बताओ इस चेचनिया को पार्ट बनाए या ना बनाए। समझ में आ रहा नहीं आ रहा? तो यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली वाले सारे के सारे 193 कंट्रीज मिलकर क्या करेंगे, वोट करेंगे। अगर वो वोटिंग आधे से ज़्यादा हो जाएगी, है ना, 193 का हाफ कर दो, कितना होता है, जितना भी होता है, ठीक है, हाफ से एक वोट ज़्यादा मिल गया तो इसका मतलब चेचनिया क्या बन सकता है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का मेंबर बन सकता है। कोई दिक्कत? तो ये बोल रहा है इस तरीके से क्या होता है, इस तरीके से यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का मेंबर बना बनता है कोई भी, ठीक है। और कल मैंने आप लोगों को बताया था कि साउथ सूडान सबसे लास्ट मेंबर बना है 2011 में, है ना, उससे पहले पैलेस्टाइन बना था, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत है किसी को? अगर दिक्कत नहीं है तो दिखाओ मुझे अपने अंगूठे फटाफट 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 से, ताकि अपन आगे बढ़े और देखें कि हमारे पास नेक्स्ट पेज क्या क्या बता रहा है। ये यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की कुछ यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के ना ये विमेन मीटिंग हुई थी, तो ये छोटी मीटिंग है, तो कैसे मीटिंग होती है वो वो बता रहा था मैं तुम्हें, ठीक है। वरना 193 कंट्रीज के सारे के सारे लोग बैठे होते हैं, जैसा मैंने आपको पहले स्लाइड में दिखाया था। आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलिए आगे देखिए क्या कह रहा है ये। आगे ये कह रहा है कि डिसीजन मेकिंग, कह रहा है डिसीजन कैसे लिया जाता है, है ना। तो कह रहा है दो तरीके से डिसीजन लिया जाता है, एक सिंपल तरीका, एक स्पेशलाइज्ड तरीका। जैसे फॉर एग्जांपल ये क्या कह रहा है कि जैसे एग्जांपल के तौर पे एग्जांपल लेते हैं, सिंपल से एग्जांपल लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे ना, मुझे भूख लगी है, खाना खाना है, ठीक है, लेकिन मैं खाना खाऊंगा या नहीं खाऊंगा ये डिसाइड करने वाली है क्या, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली कैसे डिसाइड करेगी? या तो डिसाइड करेगी सिंपल मेजोरिटी से, या डिसाइड करेगी टू थर्ड मेजोरिटी से। अब सिंपल मेजोरिटी का मतलब क्या है? जैसे मान लो कि सौ जने हैं, सौ जने, हंड्रेड जने, ठीक है, हंड्रेड में से हंड्रेड का हाफ करो कितना, पचास, प्लस वन करो कितना, फिफ्टी वन। अगर हंड्रेड में से फिफ्टी वन जने बोले कि हाँ भाई मोइन सर को खाना खिला दो, तो मोइन सर तो खाना खा लेंगे, सिंपल मेजोरिटी, ठीक है। लेकिन अगर क्वेश्चन है क्या कि मोइन सर का गला काटना है या नहीं काटना, तो इसके लिए चाहिए स्पेशल मेजोरिटी। स्पेशल मेजोरिटी मतलब टू थर्ड मेजोरिटी, कितनी, टू थर्ड। अब टू थर्ड मेजोरिटी का मतलब क्या है, जने अभी भी सौ है, ठीक है, लेकिन मेरे गले काटना है, काटना है या नहीं काटना, इसके लिए टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए। क्यों? इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया ना। अब अब खाना नहीं भी खाएगा तो मरेगा थोड़ी बंदा, लेकिन गला कट गया तो मर जाऊंगा, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि अगर खतरनाक वाली कोई चीज़ क्या करनी है हमें, डिसाइड करनी है, तो टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए। अब टू थर्ड मेजोरिटी मतलब, मतलब हंड्रेड को तीन हिस्सों में बांट दो, thirty three point five, thirty three point three, thirty three point three, thirty three point three, आगे ना। तो इसका मतलब क्या, सिक्सटी सिक्स जने, सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स जने अगर बोल दे क्या, मतलब सिक्सटी सेवन जने बोल दे कि भैया इसको मत मारो, बेचारा बहुत प्यारा लड़का है, ठीक है, तो मुझे नहीं मारा जाएगा। और अगर बोले सिक्सटी सिक्स जने कि भैया मार दो इसको, तो बहुत हरामी है ये, ठीक है, तो क्या कर दिया जाएगा, मार दिया जाएगा। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? यही चीज़ है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का डिसीजन मेकिंग का पॉइंट। क्या दो तरीके से डिसीजन लिया जाता है, डिसीजन हमेशा लेंगे वोटिंग से, है ना, एक सिंपल वोटिंग, एक टू थर्ड मेजोरिटी से वोटिंग। टू थर्ड मेजोरिटी से जो वोटिंग होती है उसको बोला जाता है स्पेशलाइज्ड वोटिंग, ठीक है। देखो आप ध्यान से, the two third majority is needed for making important decision. तो इंपॉर्टेंट डिसीजन के लिए क्या होगा, टू थर्ड मेजोरिटी होगी, ठीक है। सच एज, अब इंपॉर्टेंट डिसीजन कैसे होते हैं, कौन से होते हैं इंपॉर्टेंट डिसीजन, तो ये कह रहा है कि such as peace and security, Admission of new members etcetera, नए मेंबर को एडमिट करना ही नहीं करना। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने अभी एग्जांपल दिया था तुम्हें चेचनिया का, तो चेचनिया को मेंबर बनाना ही नहीं बनाना, तो उसके लिए क्या होगा, टू थर्ड मेजोरिटी ली जाएगी, है ना। 193 में से 66% बंदा बोलना चाहिए कि हाँ भाई इसको पार्टिसिपेट करने दो यूनाइटेड नेशंस में, तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन peace and security, peace and security मतलब, मतलब कोई अगर कंट्री है, ठीक है, अगर उस कंट्री को क्या करना है, हमें टेररिस्ट कंट्री घोषित करना है, ठीक है, तो बहुत बड़ा डिसीजन है, तो इसके लिए क्या, इसके लिए टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। दूसरा क्या, सिंपल मेजोरिटी, सिंपल मेजोरिटी। अब सिंपल मेजोरिटी मतलब क्या, fifty percent, fifty percent plus fifty plus one या फिफ्टी परसेंट से एक ज़्यादा, है ना, जैसे हम लोगों ने किया था खाना खाए ना खाए, है ना, fifty plus one fifty one, ठीक है। अब ध्यान सुनो, सिंपल मेजोरिटी में क्या होता है, सिंपल मेजोरिटी में डिसीजन, अब सिंपल मेजोरिटी का एग्जांपल ले लो, जैसे फॉर एग्जांपल यूनाइटेड नेशंस में बात चल रही है कि हम लोग क्या करें, एक आ, कोई डे सेलिब्रेट करते हैं, है ना, वर्ल्ड प्रेगनेंसी डे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है, जो भी मदर्स हैं उनको सैल्यूट करने के लिए वर्ल्ड प्रेगनेंसी डे सेलिब्रेट करते हैं। तो आप लोग में से कितने लोग चाहते हैं कि सेलिब्रेट करते हैं? अब देखो ये तब बहुत बड़ा इशू नहीं है, इशू नहीं है ना, है ना, एक तो अपन क्या कर रहे हैं, डिसीजन ले रहे हैं। तो इसमें क्या है, इसमें सिंपल सी चीज़ क्या है, इसमें सिंपल मेजोरिटी में जो मामूली मामूली चीज़ होगी तो वो सिंपल मेजोरिटी से सॉल्व कर दिया जाएगा, और जो मुश्किल चीज़ें होगी वो टू थर्ड मेजोरिटी से सॉल्व कर दी जाएगी। समझ में आया कि नहीं आया, है ना, ईजी लग रहा है, ईजी है, बहुत ईजी है। आगे क्या बोल रहा है, countries are seated alphabetically in the General Assembly according to English translations of the country's name. The country which occupies the frontmost left position is determined annually by the Secretary General via ballot draw. The remaining countries follow alphabetically after it. अब ध्यान से सुनो होता क्या, ये देखो, ये यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का आगे वाला पार्ट है, ठीक है। अब सीन क्या होता है, हमारे पास सेक्रेटरी जनरल होता है यूनाइटेड नेशंस का, तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का जो सेक्रेटरी जनरल होगा, सेक्रेटरी जनरल, ठीक है, वो क्या करता है, उसके पास एक बैलेट पेपर होता है, एक बैलेट बॉक्स होता है, है ना, लकी ड्रॉ वाला देखा होगा ना, उसमें सारी की सारी चिट्ठियाँ लिखी होती है। वो क्या करेगा, वो ऐसे हाथ डालेगा उसमें, ठीक है, चिट्ठियों को घुमाएगा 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 और एक नाम आ जाएगा, ठीक है, वो नाम पड़ेगा क्या कि इसके ऊपर लिखा है इंडिया, ठीक है। तो जिसका भी नाम आएगा, सिर्फ एक ही निकालना है, जिसका भी नाम आएगा उसको बिठा दिया जाएगा लेफ्ट साइड में सबसे आगे, बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन है, लेफ्ट साइड में सबसे आगे। उसके बाद कौन सी कंट्री वाला बंदा कहाँ बैठेगा ये ये डिसाइड होता है अल्फाबेटिकली, मतलब जिस कंट्री का नाम इंग्लिश में ए से स्टार्ट है वो पहले बैठेगा, बी वाला बांग्लादेश टाइप पीछे बैठेगा, सी वाला चेचनिया टाइप उसके पीछे बैठेगा, डी वाला उसके पीछे, है ना, ऐसे जेड तक चलता जाएगा। तो जाम्बिया वगैरह लास्ट में आएगा, समझ में आ रहा है नहीं यार? ठीक है, और लेकिन इंग्लिश ट्रांसलेशन होना चाहिए, है ना। ये नहीं कि हम लोग वहाँ पे जाए और बोले हाँ भाई हमारा नाम तो भारत है, है ना, भारत नहीं, इंग्लिश ट्रांसलेशन लिखा हुआ है ना। कैसे बैठती है यहाँ पे कंट्रीज, तो कंट्रीज यहाँ पर बड़ी इजीली बैठ जाती है। कैसे इजीली बैठ जाती है? एक तो लकी ड्रॉ से, है ना, लकी ड्रॉ में से जो बंदा निकल गया वो लेफ्ट साइड में सबसे आगे, वरना फिर उसके बाद सारे के सारे अल्फाबेटिकली बैठेंगे, ठीक है, लड़ाई झगड़ा नहीं होएगा, ये नहीं कि कोई भी जाकर आगे बैठ गया, ठीक है। अच्छा देखो क्या बोल रहा है, for the seventy seven session, seventy seven session मतलब जो अभी 2022 में गया है, 2022 में जो अभी सेशन गया है, इसमें सबसे आगे कौन सी कंट्री बैठी थी? तो सबसे आगे लेफ्ट साइड में सबसे आगे बैठी थी बेलीज, बेलीज। और बेलीज कंट्री जो है ये सेंट्रल अमेरिका में पड़ती है। इसका, इसका मुझे बताओ आंसर क्या है, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना कि बेलीज की कैपिटल क्या है, बेलीज की कैपिटल, ठीक है। छोटी सी कंट्री है, इसकी कैपिटल बताओ मुझे, सेंट्रल अमेरिका में हिंट दे दिया मैंने आप लोगों को, ठीक है। For the 77 session Belize was selected to occupy the first seat. तो फर्स्ट सीट पे कौन बैठा था? बेलीज बैठी थी, बेलीज कंट्री का नाम है। कोई दिक्कत यहाँ तक समझ में आ गया यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के बारे में? आगे बढ़े थोड़ा सा, देखिए थोड़ा सा और क्या है हमारे पास, बस खत्म हो गया यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, ठीक है। दूसरे पे आते हैं, दूसरा क्या है? यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है और सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बॉडी है किसकी? यूनाइटेड नेशंस की। तो यूनाइटेड नेशंस की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बॉडी का नाम क्या है? सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बॉडी का नाम है यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल। आइए जल्दी से इसके बारे में देखते हैं। ये बोल रहा है कि its role is to maintain international peace and security. तो इसका काम क्या है? इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी को मेंटेन रखना। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली क्या था? डिबेट करने के लिए था, पीस और सिक्योरिटी की बात वो भी करता है, ठीक है, लेकिन बड़े बड़े डिसीजंस भी लेता है। इसका क्या है? ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का मेन काम क्या है? इसी का काम क्या है? पीस एंड सिक्योरिटी मेंटेन करता है ये। दूसरा, it is located in New York. United Nation General Assembly कहाँ था? वो भी न्यूयॉर्क में था। ये भी कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में। United Nation Security Council president changes every month, every month on rotational basis. अब देखो क्या बोल रहा है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का जो प्रेसिडेंट होता है वो एवरी मंथ चेंज होता है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का हर साल चेंज हो रहा था, इसका हर मंथ चेंज हो रहा है। क्यों हर मंथ चेंज हो रहा है मैं बताऊंगा आप लोगों को। आगे देखो क्या बोल रहा है, there are total 15 members in the United Nation Security Council. तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में कितने मेंबर्स हैं? 15 मेंबर्स हैं। इसमें 5 होते हैं परमानेंट मेंबर्स, जो हमेशा मेंबर रहेंगे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के, बड़े बड़े डिसीजंस यही लोग लेंगे। और 10 इसमें होते हैं क्या? Non permanent members. 10 non permanent members होते हैं और 2 साल का टाइम पीरियड होता है नॉन परमानेंट मेंबर्स का, ठीक है। हर 2 साल में इलेक्शन होंगे, नए नए बंदे आकर बैठेंगे, ठीक है। देखो इतना ध्यान से, ये बोला there are total 15 members in in the United Nation Security Council, 5 permanent होते हैं। अब ये परमानेंट कौन कौन है? ये परमानेंट है China, France, Russia, UK and USA, ठीक है। तो उस टाइम पीरियड में जो 5 सुपर पावर्स थी, है ना, दो तो खतरनाक थी यूएसए और यूएसएसआर, तो इन दोनों का नाम तो आना ही आना। इसके साथ साथ जो इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग थी, कौन सी कौन सी? चाइना, फ्रांस, है ना, गोल्ड बहुत है फ्रांस के पास, ठीक है, उस टाइम पीरियड में भी बहुत था। और क्या, यूके, है ना, कॉलोनी सबसे ज़्यादा इस, इसी ने तो बनाई है। अरे बोलो भैया, ठीक है। तो पांच परमानेंट मेंबर्स है, पांच परमानेंट मेंबर्स है किसके, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के। And there are ten non permanent members, दस नॉन परमानेंट मेंबर्स है जो कि इलेक्ट होते हैं हर दो साल, हर दो साल का टाइम पीरियड होगा और हर दो साल बाद इलेक्शन होंगे नॉन परमानेंट मेंबर्स के लिए। समझ में आया नहीं है? तो इसमें से ऐसे होता है, एशिया में से कुछ उठा लिए, अफ्रीका में से कुछ उठा लिए, साउथ अमेरिका से कुछ उठा लिए, यूरोप से कुछ उठा लिए, ठीक है, तो ऐसे होता है, ठीक है। लेकिन अभी के लिए तुम्हारे लेवल के लिए बस इतना याद रखो कि दस नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं, पांच परमानेंट मेंबर्स होते हैं। पर पांच परमानेंट मेंबर्स कौन से कौन से हम लोगों ने देख लिया, रशिया, यूके, यूएसए, यूएसएसआर और फ्रांस। कोई दिक्कत? ठीक है, चलो आगे देखो क्या बोल रहा है, each member has one vote. ये बोल रहा है कि इसमें पंद्रह मेंबर है और पंद्रह के पंद्रह मेंबर के पास एक एक ही वोट होता है, है ना। ये ऐसा नहीं है कि परमानेंट मेंबर है तो ज़्यादा वोट होगा, है ना, नॉन परमानेंट मेंबर तो कम वोट होगा, नहीं, सबके पास एक एक वोट है। लेकिन आगे बताऊंगा, आगे तो क्या बोल रहा है, countries who are not a member of United Nation Security Council are allowed to participate in the discussion but not allowed to vote. अब जैसे फॉर एग्जांपल कश्मीर का इशू है, कश्मीर का इशू है, और कश्मीर का इशू जो है वो क्या है, एक तरफ है इंडिया, दूसरी तरफ है पाकिस्तान, और कश्मीर के लिए दोनों लड़ रहे हैं, ठीक है। इंडिया कह रहा है कि कश्मीर पूरा के पूरा हमारा है, पाकिस्तान कह रहा है कि कश्मीर पूरा के पूरा हमारा है। कश्मीर वाले कह रहे हैं भैया हमसे तो पूछ लियो, आगे ना, हमें तो अलग ही होना है, ना जाना तुम्हारे पास ना जाना तुम्हारे पास, है ना। तो कश्मीर का मुद्दा है। अब कश्मीर का मुद्दा मान लो क्या हो रहा है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में डिस्कस हो रहा है कि इसका क्या करना है। लेकिन मान लो इंडिया और पाकिस्तान दोनों के दोनों मेंबर नहीं है किसके, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के, है ना, परमानेंट तो है ही नहीं, ठीक है। मान लो नॉन परमानेंट मेंबर भी नहीं है, तो अब इश्यू तो अपना है, ठीक है। तो ये कह रहा है कि अगर, अगर तुम्हारा इशू है तो तु-, तुम लोग आकर बैठ सकते हो, पार्टिसिपेट कर सकते हो, सुन सकते हो, अपनी बातें रख सकते हो, सब कुछ हो सकता है, लेकिन तुम्हारे पास वोट नहीं होगा, क्योंकि वोट देने के लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, नॉन परमानेंट मेंबर बन के इलेक्शन जीत के आना पड़ेगा। अरे आ रहा है समझ में कि नहीं आ रहा है? पक्की बात है क्या, हंड्रेड परसेंट क्या? ठीक है, आगे देखिए, यहाँ तक कोई दिक्कत है किसी को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में? ये देखो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, तो पंद्रह मेंबर्स है, तो पंद्रह के पंद्रह लोग बैठे हुए हैं यहाँ पे, पंद्रह के पंद्रह देश बैठे हुए, ठीक है, पांच परमानेंट बाकी नॉन परमानेंट, बीच में कैमरा है, तो जिस जो जो बंदा बोलता जाएगा तो रोटेशनल बेसिस पे कैमरा देखता जाएगा, और हर, हर महीने प्रेसिडेंट चेंज होता है, ये भी याद रखना है इसका, कोई दिक्कत? और हर साल यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का। आगे देखिए, पक्का समझ में आ गया है तो दिखाओ मुझे फटाफट फटाफट से अपने अंगूठे, ठीक है। तो देखते हैं क्या है अपने पास आगे। What is veto power? अब वीटो पावर समझो क्या है। वीटो पावर जो हमारे पास पांच परमानेंट मेंबर्स है, कौन से कौन से? China, France, Russia, यूके और यूएसए, ये पांच के पांच परमानेंट मेंबर्स के पास है वीटो पावर। अब वीटो पावर क्या होती है? वीटो पावर होती है कि मान लो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में कोई एक डिसीजन लिया जा रहा है, है ना, जैसे फॉर एग्जांपल डिसीजन लिया जा रहा है कि पाकिस्तान को एक टेररिस्ट कंट्री ऑर्गेनाइज क्या करने का, डिक्लेयर करने का, ठीक है, और दस के दस नॉन परमानेंट मेंबर्स कह रहे हैं कि भैया हाँ पाकिस्तान को क्या कर दो, आ, वो बना दो, टेररिस्ट कंट्री बना दो, टेररिस्ट कंट्री का नाम दे दो, ठीक है। और पांच जो पांच परमानेंट मेंबर्स है उसमें से चार कह रहे हैं कि हाँ पाकिस्तान को टेररिस्ट क्या बना दो, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन या टेररिस्ट कंट्री घोषित कर दो, ठीक है। लेकिन एक कंट्री है, मान लो चाइना है, चाइना और पाकिस्तान की दोस्ती चलती है वैसे भी, चाइना है, चाइना को पसंद नहीं है ये चीज़, चाइना बोल रहा है कि मैं नहीं मानूंगा, सब लोग बोल रहे हैं कि मान जा मान जा, कहता मैं कर रहा हूँ यूज़ अपना वीटो पावर, है ना, और मैं रिफ्यूज़ कर रहा हूँ इस डिसीजन से। तो वीटो पावर क्या है? वीटो पावर से कोई भी कंट्री अपनी वीटो पावर यूज़ करके, कोई भी मतलब कोई भी परमानेंट कंट्री अपनी वीटो पावर यूज़ करके किसी भी डिसीजन को उलट सकता है और उसकी बात माननी पड़ेगी क्योंकि वो परमानेंट मेंबर है। समझ में आ रहा नहीं आ रहा? और ये जो वीटो पावर है इसको एक अनडेमोक्रेटिक चीज़ की तरह देखा जाता है कि ये तो डेमोक्रेसी नहीं है, लोकतंत्र नहीं है, लोगों की बात नहीं सुनी जा रही है इसमें, है ना। और पांच ही लोगों को क्या दे, दे रखी है तुम लोगों ने, ये पावर दे रखी है, तो अगर इन पांच के खिलाफ कुछ बोल दो तो ये तो वीटो कर देंगे, ठीक है। लेकिन जो है सो है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ऐसे ही काम करती है, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, what is veto power? Veto power refers to the power of the permanent member. Permanent member, veto power सिर्फ किसके पास है? परमानेंट मेंबर के पास। Refers to the power of the permanent member to veto और reject, reject any decision of the security council. Security council के किसी भी डिसीजन को रिजेक्ट करने की पावर है किसके पास? किसके पास? इन परमानेंट मेंबर्स के पास। आइए क्या बोल रहा है, the veto power possessed by the permanent members of the security council is seen as the most undemocratic character of the United Nations. और इसको कैसे देखा जाता है? As an undemocratic character of the United Nations. United Nations के अनडेमोक्रेटिक कैरेक्टर की तरह देखा जाता है कि ये लोकतांत्रिक नहीं है, डेमोक्रेसी नहीं है, सिर्फ इन पांच लोगों के पास पावर क्यों है और ये रिफ्यूज क्यों कर सकते हैं जब सारे के सारे मान रहे हैं, ठीक है। तो ये होता है, समझ में आया नहीं है, ठीक है। तो वीटो पावर, और किसके पास वीटो पावर है? इन पांच देशों के पास। आ गया समझ में? कोई प्रॉब्लम? अरे बोलो भैया, समझ में आ गया तुझे? आ गया पक्का? आगे बढ़े, चलो आगे देखते हैं क्या। तो दो चीज़ हम लोगों ने देख ली है, एक हम लोगों ने देख लिया यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, एक देख लिया हम लोगों ने यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल। तीसरा देखते हैं हमारे पास क्या है, तीसरा देखते हैं क्या है। तीसरा है United Nations economic and social council. ये सबसे ईजी है, सबसे बकवास भी है, है ना। देखो क्या बकवास मतलब सिर्फ डेवलपमेंट डेवलपमेंट की बात करेगा, नाम से ही लग रहा है इकोसॉक, है ना, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल मतलब इकोनॉमिकली डेवलपमेंट करेगा, सोसाइटी को डेवलप करेगा, यही होता है इसमें, ठीक है। देखो इधर It is a platform, United Nation Economic and Social Council के बारे में पढ़ रहे हैं, इसको इकोसॉक बोला जाता है। It is a platform for reflection, debate and innovative thinking on sustainable development. तो डेवलपमेंट की बात करता है। रिफ्लेक्शन का मतलब क्या? रिफ्लेक्शन का मतलब दुनिया में पॉवर्टी कितनी बड़ी है, ठीक है, तो इसके ऊपर क्या होगा, रिफ्लेक्ट करके बताएगा, ये सर्वे करके बताएगा कि भैया इतनी पॉवर्टी बढ़ी है, कहाँ कहाँ पर डिस्ट्रक्शन चल रहा है, तो इस पर बताएगा। और फिर इन चीज़ों पे होगी डिबेट, ठीक है, और इन चीज़ों के ऊपर डिबेट होके फिर क्या बात करी जाएगी, इनोवेटिव थिंकिंग करी जाएगी, नए नए तरीके ढूंढे जाएंगे कि भाई सस्टेनेबल डेवलपमेंट कैसे करें, डेवलपमेंट कैसे करें, इकोनॉमी का, पैसों का, और किसका, सोसाइटी का, सबका लिविंग स्टैंडर्ड अच्छा कैसे बनाए। तो वो वाले डिसीजंस कौन लेता है, वो लेती है इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल। आगे क्या बोल रहा है, it works for economic, social and environmental development, important, ठीक है। तो अगर पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि यूनाइटेड नेशंस की ऐसी कौन सी बॉडी है जो कि इकोनॉमिक, सोशल और एनवायरमेंटल डेवलपमेंट के लिए काम करती है, तो वो है United Nations social Economic and Social Council, ECOSOC, ठीक है। या फिर क्वेश्चन आज ऐसे आ जाए सिर्फ क्या, वो कौन सी बॉडी है यूनाइटेड नेशंस की जो एनवायरमेंटल डेवलपमेंट के लिए काम करती है, तो भी सिर्फ आंसर क्या आ जाएगा, इकोसॉक, क्योंकि एनवायरमेंट के बारे में शॉर्ट फॉर्म भी नहीं है इसका, तो क्वेश्चन आ सकता है। आ रहा नहीं यार समझ में, कितने मेंबर्स है इसमें, कितने मेंबर्स है, तो ये कह रहा है कि इसमें 54 मेंबर्स है, तो बाकी टोटल तो 193 है, 54 चेंज होते रहते हैं, हर तीन तीन साल पे चेंज होते रहते हैं। देखो इधर क्या बोल रहा है, there are 54 members in the ECOSOC, ठीक है, और थ्री इयर्स, थ्री इयर्स पे एवरी थ्री इयर्स चेंज होते हैं, ये एवरी थ्री इयर्स चेंज होते हैं रोटेशनल बेसिस पे। रोटेशनल बेसिस मतलब सबकी बारी आएगी, समझ में आया नहीं है? तीन साल के लिए मैं हूँ, ठीक है, तो अब अब मेरी बारी नहीं आई, जिसकी बारी नहीं आई वो क्या बनेगा, वो पार्ट बनेगा किसका, इकोसॉक का। फिर फिर उसकी बारी होगी, अब जिसकी बारी नहीं आई थी वो बनेगा, ठीक है, फिर जगह खाली रहेगी तो मैं दोबारा बन जाऊंगा, ऐसे तीन तीन साल के टाइम पीरियड पे चलता रहता है। आगे क्या बोल रहा है, 54 मेंबर्स है इसमें। It also handles all conferences and summits to the United Nations. अब ध्यान से सुनो, जितने भी यूनाइटेड नेशंस के कॉन्फ्रेंसेज होते हैं, जितनी भी मीटिंग्स होती है, जितने भी समिट्स होते हैं, ठीक है, तो ये सारी की सारी मीटिंग, समिट्स और क्या कल्चरल फेस्टिवल्स वगैरह वगैरह सब कुछ हैंडल करने का काम है किसका, इकोनॉमिक काउंसिल का, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल का, इकोसॉक का। यूनाइटेड नेशन से रिलेटेड जितने भी मीटिंग्स होती है, जितने भी समिट्स होते हैं, जितने भी क्या होते हैं कल्चरल फेस्टिवल्स होते हैं, बुक फेयर मतलब बुक फेयर्स हो रहा है, जो कुछ भी हो रहा है यूनाइटेड नेशंस की तरफ से, तो वो सारी की सारी चीज़ें ये संभालता है, ठीक है। आगे देखो क्या बोल रहा है, it is located in New York. इसका मतलब ये तीनों की तीनों चीज़ें न्यूयॉर्क में ही है। कौन सी कौन सी, पहली चीज़ यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, वो भी न्यूयॉर्क में थी। दूसरी चीज़ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, वो भी न्यूयॉर्क में थी। तीसरी चीज़ United Nations Economic and Social Council, ये भी कहाँ पर है, ये भी न्यूयॉर्क में है, ठीक है। पहले वाले में कितने मेंबर्स थे, पहले वाले में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में मेंबर्स थे कितने, कितने मेंबर्स थे, 193। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में कितने थे, पंद्रह। और यूनाइटेड नेशंस क्या इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल में कितने हैं? इसमें है फिफ्टी फोर। कोई दिक्कत? समझ में आ गया? देखते कुछ बचा है क्या? I don't think कि कुछ बचा हो। ये देखो, ये वाली बिल्डिंग है इसकी कुछ ऐसी, ठीक है। तो 54 मेंबर्स है, तो 54 मेंबर्स के अकॉर्डिंग बना दिया गया है, ठीक है। जो भी बंदा बोलता जाएगा उसका क्या टीवी पे ऐसे स्क्रीनिंग होगा ताकि सब लोगों को दिख जाए, ठीक है। आगे बढ़े, आगे बढ़े, कुछ बचा नहीं होगा मेरे ख्याल में, अगर कुछ बचा है तो देखते हैं, ठीक है। ख़त्म हो गया सब कुछ, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को सारी की सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी, ठीक है। अगर नहीं आई है या कोई किसी चीज़ के ऊपर कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना, ठीक है। मैं उसको कभी ना कभी कैसे ना कैसे क्लियर ज़रूर करूँगा। कमेंट सेक्शन में ही हो सकता है कि मैं क्लियर करूँ, तो कमेंट ज़रूर करना और मुझे बताना ये सेशन आप लोग कैसा लगा। अगर अच्छा लगा है तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों को दिखाइए। CUET की पढ़ाई बहुत अच्छी करिए, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मेरे के सारे के सारे स्टूडेंट जो है उनको उनकी मन चाहिए यूनिवर्सिटी मिल जाए। इंपॉर्टेंट चीज़ सुनो अब, इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, हमारा toppers 2.0 batch, 2.0 batch start हो रहा है, है ना, और सात तारीख से स्टार्ट हो रहा है, सात तीन दो हज़ार तेईस, ठीक है। तो अगर अभी तक आप लोगों ने CUET की तैयारी के लिए टॉपर्स 2.0 बैच ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाइए, कहाँ पर, जल्दी से जाइए CUET अड्डा ट्वेंटी फोर, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन के वेबसाइट पे चले जाइए या ऐप पे चले जाइए, वहाँ पर आपको कोर्सेज मिलेगा। कोर्सेज के ऊपर क्लिक करिए, अंडर ग्रेजुएट में जाइए, अंडर ग्रेजुएट में आपको मिलेगा CUET का ऑप्शन और CUET के ऑप्शन में आप लोगों को टॉपर्स 2.0 मिल जाएगा। तो उसके ऊपर क्लिक करिए और ये वाला कोड अप्लाई कर लीजिए। ये वाला क्या है, Y seven four two, Y seven four two, Adda twenty four seven का उल्टा, ठीक है। इसको क्या कर लीजिए, डाल दीजिए ताकि आप लोगों को मिले एक बम्पर डिस्काउंट। 21% का चल रहा है तो 21% का डिस्काउंट देके आपकी तैयारी CUET की एकदम पर्सनलाइज तरीके से कराई जाएगी, ठीक है। एनडीए वगैरह को या फिर एनडीए वगैरह के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो, अ, विक्रम 2.0 बैच स्टार्ट हो गया हमारा, विक्रम 2.0 बैच स्टार्ट हो गया। तो विक्रम 2.0 बैच में भी मैं पढ़ा रहा हूँ वहाँ पर, ठीक है। तो वहाँ पर भी मैं तुम, तुम लोगों को दो सब्जेक्ट पढ़ाऊँगा, यहाँ पे भी दो सब्जेक्ट पढ़ाऊँगा। तो उसके लिए भी आप यही सेम क्या यूज़ कर सकते हो, आ, कोड यूज़ कर सकते हो, ठीक है। चलिए, और बाकी कोई भी कोर्स लेना हो, महापैक वगैरह ले रहे हो तो, तो भी आप लोग यूज़ कर सकते हो, तब भी आपको एक हाई अमाउंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। I guess कि आप लोगों को आज का सेशन जो है वो बहुत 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 पसंद आया होगा, ठीक है। अगर नहीं पसंद आया है या फिर किसी चीज़ में कुछ कन्फ्यूजन है तो मैं आपका कमेंट सेक्शन में वेट कर रहा हूँ, ठीक है। तब तक के लिए मोइन पठान आप सब लोगों से कहता है जय हिंद।